दोस्तों एक लड़की गेहरी नीद में सोई हुई होती है और रात्री में उसकी नीद खुल जाती है नीद जब खुलती है तो कमरे में से किसी के बोलने की आबाज आ रही थी वो कमरा उसकी भावी का होता है तो वो उटकर के उस कमरे के पास जाती है, कमरे के पास जब जाती है, जाने के बाद कान लगा कर वो सुनती है, तो किसी मर्द की बोलने की आवाज आ रही थी, उसकी भावी भी बते आ रही थी, क्यों उसका भाई नोकरी पर विदेश गया हुआ था, तो उसने बिचार किया, आखिरकार इस रूम के अंदर कौन हो सकता है आज चार-पांस दिन हो गए इसी प्रकार से आवाज आ रही है तो अपनी मा को बुला के लाती है तो मा भी सुनती है उसके बाद उसके पिता को बुला के लाती है तो पिता भी सुनते हैं उसके बाद में वो लग हमत करते हैं हमत करने की बाद और उस बहु से गेट खोलने के लिए कहा जाता है गेट खोलने के लिए कहा जाता है तो वो बड़ी देर में गेट खोलती है गेट खोलने की बाद जब वो लोग देखते हैं उस रूम का नजारा तो देखने के बाद दं लगता है दोस्तो ये बड़ा ही अजब कहानी है थोड़ा समय निकालिए नमस्काई पडाम मैं हूँ प्रेम आदवी जो कहानी तो मैं सुनाने जा रहा हूँ ये यूपी की देवरिया की कहानी जो मैं आपको बताने जा रहा हूँ रिष्टिक देवरिया की कहानी है दोस्तो एक लड़का होता है जिसका नाम होता है मनजीत. मनजीत का विवाः पडोस में ये गाउं होता है सोहर वहां की कविता नाम की लड़की से व्याह हो जाता है. उस कविता से विवाः हो जाता है कविता साधी करने के बाद अपने पती के घर आ जाती है. पती के घर आने के बाद पती को समय के लिए रहता है और रहने के बाद बाहर नोकरी पर चला जाता है दोस्तो जब नोकरी पर चला जाता है चले जाने के बाद और वो महीने दो महीने बाद फिर लोट करके आता है पत्नी को बुला ले जाने के लिए कहता है लेकिन पत्नी किसी कारड़ वस नहीं जा पाती है तो वो बहीं रुक जाती है दोस्तों इसके बाद में जो उसकी पत्नी होती है कविता एक लड़का से प्रेम करती थी जिस लड़के का नाम था मनोज अपने पती को न चाकर उस मनोज को बहुत इंतहा प्रेम किया करती थी और मनोज से हमेशा दिल की बात करती रहती थी मनोज को बहुत चाहने बाली थी मनोज को बहुत चाहती रहती थी दोस्तों इसके बाद में एक दिन वो फॉन करके उस मनोज को अपने घर बुला लेती है जब घर पे कोई नहीं होता और उसके बाद जब घर खाली होता है वो लड़का उसके घर आ जाता है और उसके साथ सबस्वन ननद खेत पर गए हुए होते हैं और उस मनोज नाम के लड़का को जो कविता होती है अपने घर के अंदर बेड रूम में छुपा लेती है कई छट पे बने हुए जो सिलप होते हैं जिस पर परदा लगा हुआ होता है उस पर लिटा देती थी घर वाले घर से बाहर चले जाते थे तो उसे बाहर निकाल कर उसके साथ रंगेलिया मनाया करती थी मनोज भी ऐसा था कि आज उसे पास दिन हो गए क्योंकि घर में ही टोइलेट था वातरूम था तो वो उस जगे उसे छुपा करके रखती थी उससे वो इन तहा प्रेम करती थी दोस्तो और इनका जो प्रेम होता है ये बच्पन से होता है दोस्तो उसके बाद खेतों में काम सलगा था इसलिए वो लोग बाहर से ले जाते थे वो गेट बंद करके अपने प्रेमी के साथ एस और आराम से रह रह रही थी दोस्तो इसके बाद एक दिन उसकी ननद जागती है तो उस कमरे से कुछ बोलने की आवाज आती है जिसमें इसकी भावी लेटी हुई होती है इसके बाद में वो गेट के पास पहुंचती है उसकी ननद जब कान लगा कर सुनती है तो उसमें किसी के बोलने की आवाज आती तभी वो अपने मा के पास जाती है और मा को जगाती है जगाने की बाद मास को पूरी बात बता देती है मा भी जाती है तो आवाज सुनती है अपने पती को बला कर लाती है पती को बलाने के बाद और जब वो तीनों लोग सुनते हैं तो उसमें से एक लड़की की आवाज आती है तो जो उस बहु का ससुर होता है वो जाता है तो एक अपने घर के ही लड़कों को बुला कर लाता है कि इसके अंदर कोई मर्द है उसके बाद में बहु से सास कहती है बहु जरा गेट खोलो क्या है हम भी देखते हैं कौन है तुमारे पास तो बड़ी हमत करके उस लड़का को बैड़ की नीचे खोशेड़ देती है जब गेट खोलती है गेट खोलने के बाद वहाँ कोई नहीं मिलता क्यों कि गेट थोड़ी देर में खोलता है लेकिन जब वो टॉर्च लगा करके बलफ जराते हैं अंदर देखते हैं बैट के नीचे एक नौजवान लड़का लेटा हुआ है जब उसे देखते हैं तो सबको होस उड़ जाते हैं आखरकार ऐसे कैसा हुआ तो उस लड़का को पकड़ लिया जाता है पकड़ने के बाद उसकी इतनी पिटाई की जाती है उसे पूछा जाता है कि तु कब से आ रहा है तो वो कहता आज मुझे पांस दिन हो गए मुझे पांस दिन हो गए इन्होंने फौन करके बोलाया था मैं इसी जगए रह रहा हूँ और मुझे इस जगए छुपा दिया जाता है मेरा कोई कसूर नहीं है तो उसे लोग कहते हैं तेरा कसूर क्यों नहीं कसूर तो यही है कि तूने किसी को बताया क्यों नहीं दूसरे के घर में तेरी इतनी बड़ी हिम्मत जो तू आ करके इनके घर में छुप गया दोस्तो मार पीट जब की जाती है तो वो रोने लगता है गड़गडाने लगता है कहता है पिलीज मुझे माप कर दो आज के लावा ऐसा नहीं हो सकता जब बहु को पूछा जाता है तो बहु साप इनकार कर देती है कि मैं तुमारे पती मंजीब को नहीं चाकर और इस लड़की को चाती है दोस्तो इसके बाद में पुलिस को फोन किया जाता है पुलिस को फोन किया जाता है पुलिस मौके पर पहुंच जाती है पहुंचने के बाद और दोनों का बयान लिया जाता है सब के सामने खड़ा किया जाता है लेकिन वो औरत को पूछा जाता है तो वो लड़की करता कहती है कि मेरा बच्पन से प्यार चला है लगब साथ साल हो गए मैं इसे दिल और जान से चाहती हूँ मेरी साधी तो मेरी बिगर मरजी के यहां पर हुई है लेकिन मैं इस लड़की से प्रेम करती हूँ और करती रहूंगी जी जान से मैं इसी के साथ रहना चाहती हूँ दोस्तों इसके बाद जब लड़की को पूछा जाता है तो लड़का कहता है कि जो उनकी मरजी है जो वो कह रही है वही मेरी मरजी है उसके बाद में उसके पती को फोन लगाया जाता है तो लड़का कहता है ठीक है मैं जल्दी ही दू दिन के अंदर यहां आ जाओंगा लड़की के मैके बालों को बलाया जाता है लेकिन मैके बाले जो होते हैं कहते हैं कि अगर ये नहीं मानती है तो क्या किया जाए ऐसा मत करो क्यों कि लड़का दूसरी ब्रादरी का था लेकिन कहते हैं कि प्यार होता है तो ऐसा होता है उसका पती भी आकर उसे समझाने लगता है लेकिन कबता बिलकुन नहीं मानती है उन दोनों को इतना मारा पीटा जाता है लेकिन एक दूसरे की जेट भर लेते हैं नहीं तो लड़की उस बात को पलटती है नहीं वो लड़का उस बात को पलटता है उसके बाद में ठाने में जाकर कि दोनों का फैसला होता है फैसला यहां तक होता है कि जब वो अपनी जिद पर है तो फुलस के संग्यान में जब बात पहुंचती है तो वो लड़की उस लड़का के ही साथ चली जाती जिसका नाम कविता होता है और वो मनोज के साथ साधी कर लेती है और अपने पती को छोड़ करके बहां से चली जाती है जाने के बाद दोस्तों जब वो लड़का ले जाता है दूर चला जाता है चले जाने के बाद उधर बही लड़की जो होती है उस लड़का से महबत करती थी लेकिन उस लड़की का अक्समात एक्सिडेंट हो जाता है और वो लड़का खतम हो जाता है जब वो लड़का खतम हो जाता है तो वो कहीं की नहीं रहती क्योंकि उसने नहीं तो मां की बात मानी ना ही अपने सस्राल वालों की बात मानी ना ही किसी की बात मानी वो लड़का खतम हो जाता है खतम होने के बाद वो लड़की दरदरगी हो जाती है और वो यहां तक होता है कि वो पलिट फारम पर भीक मांगने के लिए आरूर हो जाती है और वो भीक मांग करके अपना गुजारा करने लगती है इसके बाद में दोस्तो कहानी यहां तक होती है कि कहते हैं कि जो किसी की नहीं मानता है अंत में दरदर की ठोकर खाता है आज वो लड़की इधर उधर भटकने लगती है उसकी कोई बात सुनने वाला नहीं होता है क्योंकि नहीं तो उसके पती की बात मानी थी नहीं साथ ससुर की बात मानी थी नहीं अपने घर वालों की बात मानी थी उसका नतीजा उसे भुगतने को मिला दोस्तो इसके बाद में उसका जब कोई चारा नहीं चलता तो एक साधवी बन करके और अपने जिन्दगी को यापन करने लगती है कहते हैं जो किसी की नहीं मानता उसके साथ ऐसा ही होता है दोस्तो ये कहानी हमारी कैशी लगी कमेंट करके अबस बताईए क्या इन लोगों ने सही किया सो उसे छोड़ दिया और उसे जाने दिया और अपनी एज़त को बचाया क्योंकि इस कहानी को सुना कर किसी को परिशान करना नहीं है किसी को दिल दुखाना नहीं है क्योंकि तुमारे घर में अगर बेहन बेटी है तो उस पे निगरानी रखिए उसके साथ चलन को पर रखिए क्यों कि तुम्हारे नाम पर घबा ना लगा दे क्यों कि आज कल ऐसा ही जादा देखने में आ रहा है कि कुछ लोग करते हैं कुछ होता है कुछ पता ही नहीं चलता कि कहां क्या हो जाता है इसलिए बेहन बेटी पर नज़र रखी अपने बच्चों पर ताकि बिगडने न पा का पता का ख्यार रखी नहीं